तो बात करेंगे लॉकडाउन के चौथे चरण की। जी हां, लॉकडाउन 4.0 जिसका था आज पहला दिन। आप में से बहुत सारे लोगों को पता चल गया होगा कि लॉकडाउन 4 में, जी हां, लॉकडाउन 4.0 में आपके लिए क्या छूट है और क्या छूट नहीं है, यानी पाबंदी बरकरार।
लेकिन बहुत सारे लोग अब भी लॉकडाउन को लेकर आप जानते हैं कंफ्यूजन में है, दुविधा में है। तो आज deshhit में हम आपको लॉकडाउन पर सिर्फ आपके मतलब की खबर देंगे। जी हां,
लेकिन deshhit की शुरुआत आज हम एक ऐसी खबर से करने जा रहे हैं जो राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ी हुई है, जिसका सरोकार महामारी के सबसे बड़े गुनहगार की तलाश से।
देखिए, आपको समझने के लिहाज से, आपको समझाने के लिहाज से अगर यह कहा जाए तो एक लाइन की खबर यह है कि पाकिस्तान और चीन के खिलाफ पराक्रम का चक्रव्यूह तैयार हो चुका है। एक लाइन में खबर यह है।
पाकिस्तान को तो बीते कुछ घंटों से बालाकोट के सपने भी आने लगे हैं। क्या है ये प्लान, देखिए आप। वैसे आपको यहां पर याद होगा करीब 15 महीने पहले यानी 14 फरवरी 2019 को पाकिस्तान के इशारे पर कश्मीर के पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था और उसके 12 दिन बाद 26 फरवरी 2019 को अमन क्या किया था हिंदुस्तान ने?
बालाकोट एयर स्ट्राइक कैसे भूल सकते हैं, और पाकिस्तान की तो आने वाली पीढ़ियां नहीं भूलेंगी। पाकिस्तान से बुरा बदला लिया था और अब हंदवाड़ा आतंकी हमले का सूद समेत बदला लेने के लिए भी सेना तैयार है।
जी हां, सेना तैयार है। अगर इंतजार किया जा रहा है तो सिर्फ दिल्ली से अप्रूवल का, दिल्ली से आदेश का। और रुख करते हैं हमारी आज की दूसरी बड़ी खबर का। हमने आपको deshhit की शुरुआत में ही बताया कि कैसे चीन के खिलाफ एक दो नहीं बल्कि 62 देशों की एकजुटता का चक्रव्यूह देखने को मिल रहा है।
मतलब चीन की उल्टी गिनती का वक्त जो है वो शुरू हो गया, काउंटडाउन शुरू हो गया। आप इसको इस तरह कैसे समझिए, क्योंकि ये चक्रव्यूह किस तरह से चीन पर भारी पड़ सकता है इस वक्त आप, हम और पूरी दुनिया आप जानते हैं मानव इतिहास की सबसे बड़ी महामारी की चपेट में है।
जी हां, coronavirus की वजह से लाखों लोग, जी हां, कोरोना महामारी की वजह से लाखों लोग दुनिया भर में जान गंवा चुके हैं। भारत समेत पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था इस समय संकट में है, मुश्किल में।
और इन सब के बीच एक तरफ कोरोना से हमारी लड़ाई जारी है और दूसरी तरफ इस महामारी के असली गुनहगार की तलाश भी लगातार की जा रही है। इसी क्रम में जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि महामारी के विलन पर शिकंजा कसने के लिए दुनिया के 62 मुल्क एकजुट हो गए हैं।
जी हाँ, यूरोपियन यूनियन की पहल पर दुनिया के ये 62 देश एक साथ आए हैं और कोरोना पर इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन यानी स्वतंत्र जांच की मांग कर रहे हैं।
इन 62 देशों में भारत भी शामिल है। इसके अलावा यूके है, रूस है, Japan, New Zealand, Brazil, South Korea, मतलब 62 मुल्कों के खिलाफ, 62 मुल्क चीन के खिलाफ खड़े हो गए एक तरीके से।
WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन से निष्पक्ष और विस्तार से जांच की मांग की जा रही है और इसका सीधा सा मतलब है कि अब कुछ ही समय में कोरोना के विलन पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, यानी उसकी सच्चाई सबके सामने आ जाएगी।
मतलब आपको पता चल जाएगा कि कोरोना पर चीन कितना बड़ा गुनहगार है। वैसे दुनिया जानती है कि कोरोना सबसे पहले चीन के वुहान में फैला था, इसलिए इसको वुहान वायरस भी कहा जाता था। फिर वुहान से पूरी दुनिया में फैला।
और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एक बार नहीं बल्कि कई बार और बार बार सार्वजनिक रूप से कह चुके हैं कि कोरोना महामारी अगर किसी ने फैलाई तो उसके पीछे चीन ही रहा।
आपको बता दें, ईयू की ओर से वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में पेश प्रस्ताव में कोरोना की निष्पक्ष जांच की मांग की गई है। ये जो प्रस्ताव है 62 मुल्कों का, लेकिन आपको जानकर यह हैरानी होगी कि इस प्रस्ताव के समर्थन में जो 62 देश हैं उनमें चीन नहीं है। चीन के तो खिलाफ है ना एक तरीके से, क्योंकि चीन तो चाहेगा नहीं इंडिपेंडेंट जांच हो। इसमें ना तो चीन है ना ही अमेरिका।
लेकिन उससे भी बड़ी खबर अमेरिका का ना होना है।
अमेरिका नहीं।
आगे बढ़ेंगे। भारतीय नौसेना को हिंद महासागर और अरब सागर में चीनी नौसेना की बढ़ती दखलंदाजी से निपटने के लिए एक अचूक हथियार मिलने की तैयारी शुरू हो चुकी है। जी हां, अमेरिका से खरीदा जाने वाला MH-60R यानी रोमियो हेलीकॉप्टर किसी भी सबमरीन या जंगी जहाज से निपटने में एक अचूक योद्धा है।
देखिए, हिंद महासागर में चीन की चाल पर अब हिंदुस्तान की पकड़ बहुत मजबूत होने वाली है। करीब 20,000 करोड़ रुपए की कीमत से 24 रोमियो हेलीकॉप्टर खरीदने का फैसला फरवरी में राष्ट्रपति ट्रंप की भारत यात्रा के दौरान किया गया था।
तो हिंदुस्तान की ताकत अब कई गुना बढ़ने जा रही है और ये अपने आप में बहुत ही पॉजिटिव न्यूज है। अब हम आपको दिखा रहे हैं आज की सबसे हैरान करने वाली खबर, और ये हैरान करने वाली खबर आई है कर्नाटक से। तो दरअसल कर्नाटक में मुस्लिम महिलाओं के साथ कट्टरपंथियों ने बदसलूकी की। अमन बताइए क्यों की?
देखिए, उनके साथ बदसलूकी की गई, बदतमीजी की गई, गाली गलौज की गई। वजह सुनेंगे आप हंसेंगे और हैरान होंगे और थोड़ा गुस्सा भी आएगा कट्टरपंथी गुंडों पर। इसलिए बदसलूकी हुई क्योंकि मुस्लिम महिलाओं ने ईद में हिंदुओं की दुकान से खरीदारी की। जी आप ठीक सुन रहे हैं, वो गुस्सा हो रहे थे कि आप मुस्लिम हैं, ईद में आपसे मुसलमान की दुकान से खरीदेंगे, हिंदुओं की दुकान से खरीदेंगे तो आपके साथ ये हश्र किया जाएगा।
तो पूरे डिटेल्स जल्दी से आपको बताती हूँ। कर्नाटक के दावणगेरे जिले की ये घटना है। वीडियो वायरल हो जाता है, उसके बाद दो आरोपी गिरफ्तार किए जाते हैं। आप इस खबर को दरअसल इस तरह से समझ सकते हैं कि ईद पर भी मुस्लिम कट्टरपंथी मजहब के नाम पर बांट रहे हैं। तो सबसे पहले हाँ,
ये पहले वायरल वीडियो आपको सुनाते हैं। सबसे पहले
तुम्हारा उतना बोली, तुम बोले तो समझ में आ रहा नहीं। कहीं का मन के लिए नहीं माँ। हाँ, तो पेटा खाना खा तुम्हें, पेटा को तुम्हें। हाँ, तुम्हारा मस्जिद में बोले तो भी तुम्हें है ना शॉपिंग करनी सो तुम्हें।
केटी घर कहाँ है सर? हाँ, ऐलान कर रहे नहीं मस्जिद में वहाँ। हाँ वहाँ आप पूछेंगे वहाँ वो मस्जिद।
देखिए, दोहरे मापदंड किससे कहा जाता है, डबल स्टैंडर्ड किससे कहा जाता है। आपको याद होगा महाराष्ट्र में मुस्लिम डिलीवरी बॉय डिलीवरी लेने से मना कर दिया, बहुत हंगामा हुआ, हो हल्ला हुआ, लेकिन महाराष्ट्र पर तो गिरफ्तारी थी, कर्नाटक पर कार्रवाई कब होगी? मतलब महाराष्ट्र पर, चेन्नई भी आपको याद होगा, no Muslim staff, Hindu staff रखने पर जो है गिरफ्तारी हो गई थी। हिंदू फल की दुकान जमशेदपुर में केस हो गया था, महाराष्ट्र में गिरफ्तारी हो गई थी। लेकिन यहां पर कोई अब तक मतलब दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है, लेकिन यहां आजादी है।
आपको ये भी बता देते हैं कि कर्नाटक में हालांकि 2 लोगों की गिरफ्तारी हुई है, लेकिन अगर आप इस पूरे वीडियो को देखें तो इसमें लोगों की संख्या 2 से कहीं ज्यादा है और इसीलिए सवाल उठता है कि फुल एक्शन कब देखने को मिलेगा, क्योंकि इस वीडियो में आप कुछ बातें एकदम साफ तौर पर देख रहे हैं। बड़ा सवाल ये आता है आपके सामने, आपके जहन में कि मजहब देखकर क्या खरीदारी होगी? अगर हिंदू की दुकान है तो क्या मुसलमान सामान नहीं खरीदेंगे? और जब देश की धर्मनिरपेक्षता की बात होती है तो आज क्या धर्मनिरपेक्षता खतरे में नहीं आई जब कर्नाटक में ये पूरा वाकया देखने को मिला?
मतलब ये तो सेकुलर शॉपिंग है क्या? ईद में मुसलमानों की सेकुलर शॉपिंग है क्या? देखिए, कर्नाटक में मुस्लिम महिलाओं के साथ बदसलूकी क्यों हुई, सीधा सा सवाल है। हिंदू की दुकान से खरीदारी पर मुस्लिम महिलाओं से गाली गलौज क्यों हुआ, सीधा सा सवाल। आरोपी कौन, ये भी बता देते हैं।
तो आपको बता देते हैं, कट्टरपंथी हैं जिन्होंने मुस्लिम महिलाओं को धमकाया, डराया। घटना कहाँ की है आपको पहले ही बता चुके हैं, कर्नाटक के दावणगेरे की ये घटना है। शनिवार का ये मामला है और कार्रवाई के लिहाज से 2 आरोपी गिरफ्तार किए जा चुके हैं।
और खबर जरूरी क्यों है? देखिए, ईद पर मुस्लिम कट्टरपंथी मजहब के नाम पर बांटने की कोशिश कर रहे हैं, उनके खिलाफ ताल ठोकना इसलिए बहुत जरूरी है deshhit में।
अब आपको ये दिखाते हैं कि सांप्रदायिक घृणा के मामले किस वर्ष में कितने हुए हैं। अब वो आप अपने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। साल 2018 की बात करें तो 2018 में 1038 ऐसी घटनाएं हुई।
ये आंकड़े इसलिए आपके लिए देखना जरूरी क्योंकि इसी तरह की तस्वीरें, इसी तरह के जो एपिसोड्स होते हैं वो समाज में सांप्रदायिक जहर घोलने का काम करते हैं और फिर हिंदू मुस्लिम दंगे से लेकर सांप्रदायिक घृणा होती है। जो तस्वीरें हमको यहां पर देखने को मिली है, इन्हीं तस्वीरों की वजह से देश में सांप्रदायिक घृणा की तस्वीरें और मामले लगातार बढ़ते हैं। और ग्राफ इस वक्त आपके सामने किस तरह से सांप्रदायिक घृणा के मामले यानी कि धारा 153A किस तरह से बढ़े हैं लगातार।
तो 2017 में आप देख रहे हैं कि किस तरह 910 घटनाएं हुई, जो कि 2018 में बढ़कर 1038 हुई। अब जरा 2016 भी देख लीजिए, 447। लेकिन अगर 2015 के मुकाबले कंपेयर करेंगे तो ज्यादा थी ये 2016 में 447 घटनाएं, क्योंकि 2015 में 378 सांप्रदायिक घृणा के मामले आए थे। और आपको बता दें, सोर्स यहां पर इस इंफॉर्मेशन का NCRB के आंकड़े हैं।
मतलब लगातार देखिए ग्राफ ऊपर बढ़ता हुआ 378, 447, 910, 1038 सांप्रदायिक घृणा के मामले। इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि ऐसी तरह की अगर कोई वारदात होती है, इस तरह की कोई घटना होती है, उसको लेकर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और हुई भी है। 2 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन एक बार फिर से हम आपको वीडियो दिखा देते हैं कि हुआ क्या था। दरअसल बुरखा नशीद 2 महिलाएं हिंदू शॉप पर गई कुछ खरीदारी करने के लिए, लेकिन उसके बाद वहां पर कुछ कट्टरपंथी गुंडे आए और वहां पर गुंडागर्दी की गई, मुस्लिम महिलाओं के साथ बदतमीजी की गई, गाली गलौज की गई और उसके बाद
और उसमें अमन एक और जो बड़ी बात थी वो ये थी, एक केसरिया थैला था।
हाँ
अभी हमारे दर्शक इस वीडियो में देखेंगे, केसरिया थैला था, 2 महिलाएं थी, उनके हाथ में केसरिया थैले थे। इस केसरिया रंग से भी इन कट्टरपंथियों को दिक्कत थी, इन्हें एलर्जी हो रही थी। और अभी वीडियो जब आप आगे देखेंगे तो आप देखेंगे कि कैसे वो केसरिया थैला जो है वो निकाल दिया जाता है। तो दो बातें यहाँ पर आप देख रहे हैं इस वीडियो में। पहली बात देखिए, जिस केसरिया थैले की बात मैं कर रही थी वो अब आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये बैग।
दो बात, पहला सवाल ये पूछा गया कि आप हिंदू की दुकान पर क्यों गई, आपने ये सामान मुस्लिम दुकान से क्यों नहीं खरीद लिया। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि सेक्युलर गैंग कहाँ है? इस घटना पर देश में लोकतंत्र खतरे में क्यों नहीं, धर्मनिरपेक्षता पर सवालिया निशान क्यों नहीं? तो ये सिलेक्टिव आउटरीच या सिलेक्टिव चुप्पी क्यों रहती
और इनकी शॉपिंग सेकुलर हो जाती है। यही अगर दिवाली पर ऐसा कोई आदेश आ जाता कि हिंदू सिर्फ हिंदू की दुकान पर खरीदेगा तो वो कम्युनल हो जाता, तब बहुत बवाल हो जाता। ये जो सेकुलर चुप्पी है, ये जो सेलेक्टिव चुप्पी है, इस पर भी जरूर सवाल उठता है।
जी?
वैसे केंद्र सरकार ने, आप जानते हैं, देश भर में 31 मई तक लॉकडाउन बढ़ा दिया है। कोरोना संकट से लड़ रहे देश में अब 2 हफ्ते तक कई पाबंदियां लागू रहेंगी।
ऐसे में मजदूरों की परेशानी बढ़ने वाली है या फिर उन्हें कोई राहत मिल पाएगी? क्योंकि जो तस्वीरें आई हैं उन्होंने हमें और आपको सबको सोचने के लिए मजबूर किया है। अब ये इस बात पर निर्भर करेगा कि राज्य किस तरह के फैसले लेते हैं, यानी जवाबदेही अब राज्यों की है।
इस बीच देश के अलग अलग हिस्सों में पलायन कर रहे मजदूरों की बेबसी भी सामने आ रही है। सवाल है कि प्रवासी मजदूरों की घर वापसी इतनी मुश्किल क्यों हो गई है? ये बहुत बड़ा सवाल है। कहीं लाठीचार्ज हो रहा है, कहीं आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े हैं, मुश्किल क्यों हो गई है मजदूरों की घर वापसी?
और मजदूर इतना बेबस, इतना लाचार, इतना असहाय क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि गुजरात के अहमदाबाद से जो तस्वीरें आई वो घर वापसी की मांग कर रहे थे मजदूर। इस मुश्किल समय में हम और आप सभी अपने परिवार के साथ रहना चाहते हैं। अगर मजदूर भी अपने परिवार के साथ ही रहना चाहते हैं तो उनकी इस मांग में गलत क्या है? मजदूरों और पुलिस के बीच झड़प हुई है, उसी की तस्वीरें। पुलिस ने लाठीचार्ज किया क्योंकि मजदूरों ने पथराव किया था।
मतलब मजदूरों की तरफ से पथराव किया गया था, पुलिस की तरफ से रिटेलिएट किया गया, लाठीचार्ज किया गया। अहमदाबाद के कंस्ट्रक्शन लेबर कॉलोनी में बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर रहते हैं। बताया जा रहा है कि घर जाने की मांग करते हुए मजदूर सड़क पर निकल आए और फिर प्रदर्शन किया।
मजदूरों को काबू करने के लिए पुलिस के जवान पहुंचे तो मजदूरों ने उन पर पथराव शुरू किया। पुलिस ने फिर क्या किया वो आप इन तस्वीरों में साफ देख रहे हैं। साथ ही एक तरफ लाठीचार्ज तो दूसरी तरफ आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए और कई मजदूरों को हिरासत में भी लिया गया।
गुजरात के अहमदाबाद की ये तस्वीरें हमने आपको दिखाई, लेकिन सिर्फ गुजरात का अहमदाबाद नहीं, मध्य प्रदेश के रीवा से भी कल मजदूरों की बेबसी की तस्वीरें सामने आई थी। ये आपको बता दें, मध्य प्रदेश से अपने घर उत्तर प्रदेश में एंट्री लेना चाहते मजदूरों की भारी भीड़ पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया।
पुलिस के मजदूरों पर लाठीचार्ज की एक और वजह मजदूरों का हंगामा रहा। ये मजदूर प्रशासन द्वारा भोजन की व्यवस्था नहीं होने पर हंगामा कर रहे थे। ये सभी प्रवासी मजदूर, जैसा कि अभी आपको बताया, मध्य प्रदेश और यूपी के चाकघाट बॉर्डर पर जमा थे। यूपी के प्रयागराज बॉर्डर पर बाहर राज्यों से आने वाले लोगों की एंट्री पर फिलहाल रोक है।
मध्य प्रदेश का रीवा, अहमदाबाद का गुजरात।
अब रुख करते हैं उत्तर प्रदेश के हमीरपुर का। बात फिर से वही प्रवासी मजदूरों की, उनसे भरी एक बस पलट गई। इस हादसे में 12 से ज्यादा लोग घायल हो गए।
आपको बता दें, नोएडा से महोबा जा रही थी बस। बताया जा रहा है कि हादसा ड्राइवर की झपकी लेने की वजह से हुआ। डीएम और एसपी ने मौके पर पहुंचकर घटना का जायजा लिया। नोएडा से महोबा जा रही थी बस।
नोएडा गाजियाबाद से किस तरह से जो प्रवासी मजदूर हैं वो पैदल निकल रहे हैं और आप देखिए कि ये भी एक तस्वीर है, अपने बच्चे को पीछे बांधकर और सर पर बैग रखकर जो यहाँ पर लोग हैं वो अपने घर के लिए निकले हैं। आप ये तस्वीर देख सकते हैं, नेशनल हाईवे की तस्वीर है। ऐसी तस्वीरें देश भर से देखने को मिल रही हैं, पर आप देखिए ये मजबूरी का आलम है, पैदल चलना है। हम इन लोगों से पूछते हैं ये लोग कहाँ तक जा रहे हैं। क्या नाम है भैया आपका? क्या नाम है?
मेरा अशोक,
अशोक। कहाँ जा रहे हैं आप?
नई दिल्ली।
नई दिल्ली। यहाँ कहाँ रहते हैं?
यहाँ गांव सिटी में रहते थे, काम करते थे वहाँ।
कहाँ जाना है आगे?
आगे नई दिल्ली जाना है रेलवे स्टेशन, और वहाँ से ट्रेन मिलेगा तो जाएंगे।
हाँ। आप सब लोग एक साथ ही हैं।
हाँ, एक साथी है पूरा।
क्या करते थे यहाँ पर?
वहाँ काम कर रहे थे वहाँ।
तो कोई बस वगैरह नहीं मिली आप लोगों को यहाँ से जाने के लिए?
नहीं, कोई व्यवस्था नहीं कराया हम लोग का।
देखिए यहाँ पर जो महिलाएं भी जा रही हैं उनसे पूछेंगे। आप 2 मिनट बैग नीचे रह, आप देखिए कि किस तरह से जो यहाँ पर लोग आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं और बच्चों को गोदी में लेकर। क्या नाम है आपका? क्या नाम है?
राजेश्वरी।
राजेश्वरी। कब से पैदल चल रही हैं आप?
आज से 5 बजे से।
अच्छा, हाँ। तो ये आप लोग इसी तरह से जा रहे हैं, कोई व्यवस्था नहीं मिली बस वगैरह की?
नहीं मिला, इसलिए जा रहे हैं हम लोग।
कहाँ जाना है?
हमें अजी नई दिल्ली जाना है, फिर उधर बिलासपुर जाएंगे हम लोग।
टिकट वगैरह कुछ मिला है?
कुछ नहीं मिला है।
अच्छा।
तो चले कहीं भी जाइए, किसी भी राज्य में चले जाइए, बट इस तरह की तस्वीरें बहुत कॉमन हो गई हैं और ये तस्वीरें बहुत कुछ सोचने के लिए मजबूर करती हैं कि हमारे पॉलिसी मेकर्स ने, और यहाँ पर मैं 7 दशकों की बात कर रही हूँ, उनके डेवलपमेंट मॉडल में इनके लिए जगह क्यों नहीं रही, इनके बारे में क्यों नहीं सोचा गया।
और लॉकडाउन 4 दिल्ली में कैसे लागू होगा आप जरूर जानना चाहेंगे। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कैसा होगा लॉकडाउन दिल्ली में इसे समझिए। देखिए दिल्ली में क्या खुला क्या बंद इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर। मेट्रो नहीं चलेगी, मेट्रो की इजाजत नहीं है।
साथ ही आपको ये बता दें कि hair cutting salon, beauty parlours को अभी बंद ही रखा गया है, नहीं खुलेंगे। इसके अलावा रेस्टोरेंट्स में लोगों को अलाउ नहीं किया जाएगा, होम डिलीवरी की इजाजत है। ऑटो रिक्शास चलेंगे लेकिन सिर्फ एक ही यात्री उसमें बैठ पाएगा।
टैक्सी चलेंगी लेकिन 2 यात्री होंगे। ग्रामीण सेवा में 2 यात्री की छूट है। इसके अलावा बस में 20 से ज्यादा सवारी नहीं होनी चाहिए। बाइक पर एक, कार में 2 लोग ही सफर कर पाएंगे।
सभी सरकारी और प्राइवेट ऑफिसेज को खोल दिया गया है। सभी बाजार ऑड एंड इवन नियम से खुलेंगे। जरूरी सामान की जो दुकान है वो हर दिन खुलेंगे।
इसमें इंटरेस्टिंग ये है कि जो शॉप्स हैं दिल्ली में वो ऑड इवन नियम से खुलेंगी।
ऑड इवन।
ये इंटरेस्टिंग है इसमें।
हमें पता नहीं था कोरोना में क्या क्या तैयारियां करनी है, लेकिन पिछले 1.5 पौने 2 महीने के अंदर अब हमने कोरोना के लिए अलग से अस्पताल नामांकित कर दिए, अलग से बेड लगा दिए, वेंटिलेटर का इंतजाम कर लिया, ऑक्सीजन का इंतजाम कर लिया, पीपी किट का इंतजाम कर लिया, टेस्टिंग किट का इंतजाम कर लिया। अब हमें अपनी अर्थव्यवस्था को धीरे धीरे खोलने की दिशा में बढ़ना है। एकदम से भी नहीं खोल सकते, अब धीरे धीरे हमें खोलने की दिशा में बढ़ना है।
तो अर्थव्यवस्था को फेज वाइज खोला जाएगा। लोगों की जान के बारे में भी सोचना है और उनकी कमाई के बारे में भी सोचना है ताकि उनका घर चलता रहे। अभी एक छोटे से ब्रेक के लिए रुके।
और ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे राम माधव, बीजेपी के बड़े नेता, महासचिव, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोर टीम के अहम सदस्य राम माधव, जो आपको बताएंगे इंडिया का आगे का एक्शन प्लान क्या है कोरोना से लड़ाई के लिए लॉकडाउन 4 के लिहाज से।
अम्फान तूफान, धक धक हिंदुस्तान। सावधान इंडिया, आ रहा है महातूफान। सबसे खतरनाक तूफान से सामना। समंदर में बवंडर, 210 किलोमीटर घंटे की रफ्तार। तूफान का टेरर, 4 राज्यों पर आफत के 48 घंटे। अम्फान की अनहोनी,
जी हाँ, तो आप जानते ही हैं पूरी दुनिया के साथ भारत कोरोना महामारी से तो जूझ ही रहा है, लेकिन बंगाल और ओडिशा के तटीय इलाकों में एक और संकट छाने वाला है।
मौसम विभाग के मुताबिक ध्यान से सुनिएगा, आने वाले कुछ घंटे में ये अम्फान तूफान खतरनाक रूप ले सकता है। ओडिशा सरकार ने 12 डिस्ट्रिक्ट्स में, 12 जिलों में अलर्ट घोषित कर दिया।
तूफान के उत्तर उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ने की आशंका है। पश्चिम बंगाल को ये पार कर सकता है। इस तूफान की रफ्तार 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है।
समंदर में बवंडर, शहर में समंदर। बंगाल की खाड़ी में एम्फन 8 का कहर। ये चेतावनी है उस तूफान की जो अपने साथ बड़ी तबाही को ला रहा है।
आशंका है कि चक्रवाती तूफान एम्फन 8 राज्यों में मौसम बदलेगा, जिसे लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक इस समय देश में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव है। इसी की वजह से देश के पहाड़ी क्षेत्रों जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, साथ ही पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी मौसम बिगड़ सकता है। बताया जा रहा है कि बंगाल की खाड़ी में उठ रहा तूफान कई राज्यों के लिए खतरा बन सकता है, लिहाजा एनडीआरएफ को भी पूरी तैयारी के साथ तैनात रखा गया है।
एनडीआरएफ पूरे सिचुएशन पर नजर बनाए हुए है और सभी एजेंसीज के साथ समन्वय में काम कर रही है, राज्यों के साथ, राज्य के डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के साथ, आईएमडी के साथ और सभी स्टेक होल्डर एजेंसीज के साथ। एनडीआरएफ की टीमें या तो अपनी जगह पर पहुंच चुकी हैं या पहुंचने वाली हैं। जो भी सिचुएशन डेवलप करता है उसी के अनुकूल कार्रवाई की जाएगी। एनडीआरएफ की टीमें पूरी तैयारी के साथ।
मौसम विभाग के मुताबिक यह चक्रवात धीरे धीरे शक्तिशाली रूप धारण करता जा रहा है। इससे पहले बंगाल की खाड़ी में उत्तर और उत्तर पश्चिम और फिर उत्तर और उत्तर पूर्व में कदम रखने के अनुमान जताए गए हैं। सोमवार से बुधवार तक बंगाल के तटीय क्षेत्रों में मौसम बेहद खराब रह सकता है। मंगलवार और बुधवार को तो यहां बहुत भारी बारिश होने की संभावना भी जताई गई है। 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यहां हवाएं चलने का अनुमान है। वहीं समुद्र के अंदर हवा की गति करीब 190 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में आने वाले समुद्री तूफानों का नाम रखने का सिलसिला 15 साल पहले यानी साल 2004 में शुरू हुआ था। इसके लिए एक सूची बनाई गई। इस सूची में 8 देश शामिल हैं। 8 देशों को 8 नाम देने हैं। जब जिस देश का नंबर आता है तो उस देश की सूची में दिए गए नाम के आधार पर उस तूफान का नामकरण कर दिया जाता है। इनमें बांग्लादेश, भारत, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड जैसे देश शामिल हैं। हर देश ने 8 नाम दिए हैं। इस तरह के कुल 64 नाम इन तूफानों के लिए तय किए गए हैं। इस बार चक्रवाती तूफान के नामकरण की बारी थाईलैंड की थी और थाईलैंड ने ही इस चक्रवाती तूफान का नाम अम्फान रखा है। Bureau report, Zee Media.
तो आपको बता दें, कोरोना काल में ये बड़ी चुनौती का सामना कर रहे हैं राज्य पश्चिम बंगाल और ओडिशा, लेकिन देश जिस तरह से कोरोना का सामना कर रहा है उसको लेकर सरकार की क्या रणनीति लॉकडाउन 4 के लिहाज से, हमारे साथ बातचीत के लिए इस वक्त आपको बता दें बीजेपी के महासचिव, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोर टीम के अहम सदस्य राम माधव इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राम माधव जी समय निकालने के लिए Zee News के लिए deshhit में। पहला सवाल यही सर कि बचना भी है, आगे बढ़ना भी है, मतलब कोरोना के साथ जीने की आदत डाल लेनी चाहिए मेरे ख्याल से, ये एक बड़ा मैसेज। राम माधव जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
हाँ जी, हाँ जी, आ रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया राम माधव जी समय निकालने के लिए। मेरा पहला सवाल यही, जो प्रधानमंत्री ने कहा बचना भी है आगे बढ़ना भी है, मतलब कोरोना के साथ जीने की आदत डाल लेनी चाहिए, यही एक बड़ा मैसेज सरकार की तरफ से।
नहीं, इस समय सरकार का ध्यान दो प्रकार का है। एक ध्यान तो जो कंटेनमेंट जोन्स में हमने इस वायरस को अभी कंटेन किया है, वहाँ से ये बाहर ना आए इसकी चिंता करनी है, तो उस पर पूरा ध्यान हमारा सरकार का है। अभी आप ज़रूर केसेस बढ़ने की बात तो सुनी रहे हैं, पर ये कुछ निश्चित स्थानों पर ही बढ़ रहे हैं। निश्चित स्थानों पर उसको नियंत्रित करने में, कंटेन करने में हम सफल हुए हैं। इसलिए इन कंटेनमेंट जोन्स को मैनेज करना, वायरस बाहर और जिलों में और क्षेत्र में ना बढ़े इसकी चिंता करना एक प्रायोरिटी है। तो दूसरी प्रायोरिटी व्यापक देश के अंदर जो कंटेनमेंट जोन्स के बाहर ऑरेंज जोन्स भी है और ग्रीन जोन्स बहुत बड़े पैमाने पर है, यहाँ पर आर्थिक गतिविधि ठीक से शुरू हो जाए इसकी भी चिंता करनी है। 2 महीना हमने लॉकडाउन में रखा है देश को, लगभग 2 महीना, एक सप्ताह कम, पर अभी समय है कि हम अपने आर्थिक गतिविधि शुरू करें ताकि जो सामान्य वर्ग के लिए जो जीवन चलाने की आवश्यकता पूरी होनी है उसको भी हम पूरा कर सके।
बिल्कुल, आपने रिबिल्डिंग की बात की राम माधव जी। केंद्र सरकार द्वारा जीडीपी का 10% वाला एक बड़ा आर्थिक पैकेज का ऐलान किया गया, ये राहत वाला पैकेज था, लेकिन हमने देखा है राहत पर सियासत हुई है।
नहीं, बिल्कुल, हम तो बिल्कुल सियासत नहीं चाहते हैं। मैं कुछ जानकारी देता हूं ताकि हम आगे सियासत ना करें, ठीक से इसको समझने का कोशिश करें। अब हमने जब MSMEs वगैरह को फिर से शुरू करने के लिए बहुत बड़ा 3 लाख करोड़ का पैकेज घोषित किया, उसके पीछे कारण है।
शायद देश को मालूम ज़्यादा नहीं है कि भारत के अंदर करीब 13-14 करोड़ माइग्रेंट वर्कर्स रहते हैं। उनमें से 15-20 लाख वर्कर्स मात्र ऐसे हैं जो अब प्रस्थान करके अपने अपने डिस्ट्रिक्ट्स और अपने अपने स्टेट्स में जा रहे हैं। बाकी माइग्रेंट वर्कर्स अपने अपने कामकाज फिर से शुरू हो इसकी प्रतीक्षा में अपने अपने स्थान पर है। उनको तभी अपना जीवन फिर से चालू करना संभव होगा जब इंडस्ट्री खुलेगी, स्मॉल इंडस्ट्री, कॉटेज इंडस्ट्री खुलेगी, क्योंकि MSME industry 70% employment small employment देता है। तो इसलिए हम फोकस उस पर कर रहे हैं। दूसरी बात, हमने 300 करोड़ मैन डेज के लिए हमारे मनरेगा को एक्सपेंड किया है, बढ़ाया है। उसका उद्देश्य यही था कि जो माइग्रेंट वर्कर आज 10 लाख 12 लाख अपने अपने गांव जा रहे हैं, वहां भी उनको मनरेगा के अंतर्गत नौकरियां मिले, तनख्वाह मिले, रोजगारी मिले। तो हम तो पूरी चिंता कर रहे हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि आर्थिक व्यवस्था भी चालू हो। तो ये एकदम आर्थिक दृष्टि से सोच विचार करके उठाया कदम है।
नहीं, लेकिन जो सवाल आदिति पूछ रही थी उसमें डिटेल्स ये हैं कि ये कहा जा रहा है ऑपोजिशन की तरफ से ये 10% ऑफ जीडीपी नहीं है, ये है 1.6% ऑफ जीडीपी। 3 लाख करोड़ है जो स्टिमुलस पैकेज है, बाकी 16 लाख करोड़ लोन और लिक्विडिटी के लिए है। ये आनंद शर्मा से लेकर पूरी कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि आपका जो 20 लाख करोड़ 10% ऑफ जीडीपी है ये जो है बोगस है, फर्जी है। आपने जो दिया है वो सिर्फ 1.6% ऑफ जीडीपी है। सर राम माधव जी,
नहीं, बिल्कुल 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 गलत प्रचार है। स्टिमुलस पैकेज जब दिया जाता है उसमें अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं। कुछ कंपोनेंट यानी बैंक्स के माध्यम से कंपनीज को एडवांस के रूप में दिया जाता है। मुझे एक बात बताइए, एमएसएमईज को अपने गतिविधि आगे बढ़ाने के लिए लोन या एड के रूप में बैंक्स के माध्यम से व्यवस्था करने के अलावा क्या व्यवस्था होता है? क्या एक मिनट के लिए सोच लीजिए, हम एमएसएमईज को सीधा पैसे देते हैं, यही अपोजिशन है, हमको गाली देता है कि आप सुटबुट सरकार है। आज हम जो कर रहे हैं वो एक आर्थिक दृष्टि से सुविचारित ढंग से कर रहे हैं। विपक्ष राजनीति के लिए इसको विवाद करने का कोशिश कर रहा है। EconomicPackage जब रिलीज होता है उसमें कई कंपोनेंट्स होते हैं। कुछ कंपोनेंट एकदम आर्थिक दृष्टि से लोगों को सीधा राहत देने वाले होते हैं, कुछ कंपोनेंट उनके इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रोत्साहन देने के लिए एड्स के रूप में, लोन्स के रूप में उपलब्ध किए जाते हैं। जो लोन हम दे रहे हैं उसमें तो 100% काउंटर गारंटी सरकार उठा रही है, केंद्र सरकार उठा रही है, यानी एक प्रकार से मुफ्त के इंटरेस्ट पर हम लोन दे रहे हैं। अरे कोई काउंटर गारंटी के अलावा लोन दे रहे हैं।
ठीक,
ये सभी अनेक प्रकार की आर्थिक व्यवस्थाएं हैं, इसको राजनीति नहीं करनी चाहिए।
राजनीति नहीं करनी चाहिए, लेकिन जो मजदूरों की तस्वीरें आई सर, मैं राजनीति से ऊपर उठकर बात कर रही हूं। हमने एक नहीं बल्कि कई खबरें देखी जिसमें मजदूरों की मौत हो गई क्योंकि वो टेम्पू में चढ़कर जा रहे थे, ट्रक में छिपकर जा रहे थे।
नौबत क्यों आई? क्यों मजदूर सबके आश्वासन के बावजूद, प्रधानमंत्री से लेकर प्रशासन के आश्वासन के बावजूद हम पर, मैं यहाँ पर सोसाइटी की भी बात कर रही हूँ और हमारी जो देश है, जो सिस्टम है, उस पर भरोसा क्यों नहीं कर पाया?
मजदूरों का एक बहुत बड़ा वर्ग आज भी प्रतीक्षारत है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से शुरू हो जाए, अपना जीवन जिंदगी जहां पर थे वहीं से चला सके। एक वर्ग थोड़ा आतुर होकर अपने अपने स्थानों के लिए निकला था, ये बात सही है। उनको कुछ कष्ट भी उठाना पड़ा, ये बात भी सही है, जिसके लिए प्रधानमंत्री हाथ जोड़कर उनसे माफी मांगी थी, क्योंकि जो लॉकडाउन का निर्णय था वो उस समय पर बहुत आवश्यक था और उसके परिणाम भी हम देख रहे हैं। वो समय पर हम लॉकडाउन किया, समय पर टाइट रखा व्यवस्था को, उसका अच्छे परिणाम भी हम देश में आज देख रहे हैं। दुनिया की तुलना में हमारा देश बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। हाँ, कुछ जो माइग्रेंट वर्कर्स को समस्या हुई पहले 20 दिन में हुई, बाद में सेकंड फेज ऑफ लॉकडाउन के समय से लेकर अभी तक हम लगातार उनको अपने गांव, घर, राज्य भेजने की पूरी व्यवस्थाएं कर रहे हैं। हमारा राज्य सरकार गुजरात में है, अकेले गुजरात में से 5-6 लाख माइग्रेंट वर्कर्स को हम ट्रेन से अपने अपने राज्यों में भेजा है। मैं अगर राजनीति करना है तो मैं पूछूंगा महाराष्ट्र क्यों नहीं कर रहा है? जो ज्यादातर माइग्रेंट जो पैदल चल रहे हैं वो महाराष्ट्र से निकल रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? या आप जो ट्रक टेम्पोस वगैरह की बात कर रहे हैं वो कहां से निकल रहे हैं, जरा देख लीजिए। ये जो व्यवस्थाएं हैं राज्य सरकारों को भी ठीक ढंग से करना है। फिर भी मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये राज्य वर्सेस केंद्र बना के हम झगड़ा करते रहे, हम सब मिलकर मानवीय दृष्टि से इसको देखें। आज कांग्रेस पार्टी ने आगे आकर कहा कि हम 1000 बसेस, प्रियंका गांधी ने कहा 1000 बसेस व्यवस्था करेंगे, हमारी सरकार ने अनुमति दी है, कल सुबह डिटेल दे दे, 1000 बसेस लेके वो भी मदद करे सरकार को। हम भी वेट कर रहे हैं कब वो लिस्ट मिलेगा, कब ड्राइवर्स की बसेस की नंबर मिलेगा।
तो एक आपने प्रियंका वाड्रा का जिक्र किया राममाधव जी, एक ट्वीट राहुल गांधी की तरफ से भी किया गया है, एक सुझाव उनका भी आप लोगों ने मान लिया है। उन्होंने ट्वीट किया कि प्रधानमंत्री ने मनरेगा स्कीम के लिए 40,000 करोड़ का अतिरिक्त बजट देने की मंजूरी दी है। Modi U turn on MNREGA, hashtag MNREGA की दूरदर्शिता को समझने के लिए प्रधानमंत्री जी शुक्रिया राहुल गांधी।
नहीं, वो उसी में उनकी जो राजनीतिक संकुचित मानसिकता है ये बाहर आता है। इस समय आप कुछ अच्छा सुझाव दे रहे हैं, उसको स्वीकार करने के लिए भी सरकार तैयार है। आप अगर कोई राजनीति करना चाहेंगे, उस राजनीति का उत्तर देने के लिए भी हम तैयार है।
तो मनरेगा का जो इस समय मैंडेट बढ़ाने का निर्णय हुआ, उसके पीछे यही कारण है कि माइग्रेंट वर्कर्स कुछ बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में अपने अपने गांव जा रहे हैं।
ऐसा नहीं है सर,
3-4 महीना वहां रहने की संभावना लगती है, अब दिवाली तक रहेंगे ऐसा लगता है, तो उस समय उनकी आजीविका चले उसके लिए किया है। उसमें फायदा, उसमें श्रेय लेना है तो कांग्रेस जरूर ले, हमको कोई आपत्ति नहीं है, पर देश को मालूम है कौन कर रहा है।
ऐसा नहीं है सर कि अब मजदूरों को, मतलब राज्यों को ज्यादा अधिकार दिए गए राम माधव जी, मतलब लॉकडाउन 4 में राज्यों को ज्यादा अधिकार दिए गए हैं। मतलब पहले केंद्र ने निभाई जिम्मेदारी, अब राज्यों की बारी, मजदूरों के लिहाज से भी कि राज्य अगर बसें चलाएंगे, राज्य ट्रेन चलाएंगे तो ही वो जा पाएंगे।
लॉकडाउन 4 नहीं भैया, लॉकडाउन, अरे आप तो पत्रकार हैं, आपको तो जानकारी होना चाहिए। जो ट्रेन चलते हैं उसका 84% खर्च केंद्र उठाता है, बाकी 15% की व्यवस्था राज्य करे। इतनी ही व्यवस्था हुई कि राज्यों पर कोई नहीं डाला गया है। ये राज्य और केंद्र आप लोग बना रहे हैं, कांग्रेस बना रहा है। हमारा जहां तक प्रश्न है, प्रधानमंत्री, सभी मुख्यमंत्री, सभी राजनीतिक दल, सबसे परामर्श करके हम सब मिलकर इसका सामना करेंगे, यही लाइन लेकर जा रहे हैं। राजनीति विपक्ष कर रही है, हम 2 महीना चुप रहे हैं राजनीति विपक्ष करते हुए भी। आज क्योंकि ये बहुत ज्यादा हो रहा है तो मैंने विषय उठाया। आज भी हमारा कोई मकसद नहीं है, हम सरकार है, हम जहां सरकार में होंगे, केंद्र में भी हम हैं, राज्यों में जहां हम सरकार में होंगे वहां हम पूरा पूरा कोशिश करके हमारे कोई भी एक भी मजदूर भाई को मुश्किलत ना हो उसका प्रयास हम करेंगे, करते रहेंगे।
अच्छा, आपका एक स्टेटमेंट में देखा चाइना को लेकर, वो स्टेटमेंट है कि चाइना की अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, जो पूरी दुनिया जिस मुश्किल दौर से इस वक्त गुजर रही है। और हमने deshhit की शुरुआत में दिखाया भी सम 62 कंट्रीज, जी हाँ, सम 62, कुछ 62 देश हैं जो एक साथ आए हैं, एकजुट हुए हैं चाइना के खिलाफ एक्शन इनिशिएट कराने के लिए। इस बड़े एक्शन को इंटरनेशनल लेवल पर कैसे देखते हैं आप?
नहीं, आपको वो जो पूरा स्टेटमेंट उसको थोड़ा गौर से पढ़ना चाहिए। वो ऐसा है कि जो coronavirus का प्रारंभ कहाँ से हुआ है इसकी जांच हो, इस पर दुनिया के 100 से अधिक देश साथ आकर एक जिसको कहते हैं एक डिमांड रखा है कि एक इसके ऊपर एक ठीक ठाक जांच हो, और ये आवश्यक है क्योंकि coronavirus का अगर ऑरिजिन पता होता है तो उसके लिए एक वैक्सीन बनाना आसान होता है। इसलिए हमको कहीं ना कहीं हमको अकाउंटेबिलिटी चाहिए। हम यहाँ कहाँ से शुरू हो रहा है, क्या कारण से शुरू हो रहा है, इसका तो सच्चाई तो दुनिया को मालूम हो। इस दृष्टि से दुनिया के तमाम देशों ने एक मांग रखी है। मैं मानता हूँ, आज मैं सुन रहा था शी जिनपिंग साहब का भाषण हो रहा था world health assembly के सामने, उसमें उन्होंने कहा कि मैं तो ओपन और ट्रांसपेरेंट और रेस्पॉन्सिबल व्यवहार मेरा देश करेगा। हम अपेक्षा करते हैं ओपन, ट्रांसपेरेंट और रेस्पॉन्सिबल ढंग से इसका ऑरिजिन तक दुनिया पहुंचे, कहां से शुरू हुआ वहां तक पहुंचे, उसमें भी चीन सरकार का सहयोग मिलेगा।
रामाधव जी, लॉकडाउन को कोई एग्जिट प्लान, क्योंकि अब लॉकडाउन 31 मई तक बढ़ा दिया गया है, या मैंने जिस सवाल से शुरुआत करी थी कि अब कोरोना के साथ जीने की आदत हम लोगों को डालनी होगी, या लॉकडाउन का कोई एग्जिट प्लान, या लॉकडाउन 5 होगा, 6 होगा?
नहीं, देखिए, एग्जिट प्लान तो फर्स्ट फेज के बाद ही शुरू हुआ है। ग्रेजुअल एग्जिट हम करते आ रहे हैं। लॉकडाउन 2 के समय नॉन अर्बन सेंटर्स के इंडस्ट्रीज को हमने खोलने का अनुमति दिया। उसी प्रकार लॉकडाउन 3 में ऑरेंज और ग्रीन जोन्स को बहुत अनुमति दिया है। लॉकडाउन 4 में और रिलैक्सेशन दिया है। अब राज्यों को भी छूट दी गई कि और कुछ उन्होंने राज्य के स्तर पर भी कुछ कदम उठाना चाहे, क्योंकि आखिर इकोनॉमी केवल सेंटर का एकमात्र विषय नहीं है, हमारे राज्य भी चलते हैं, तो राज्य के अंदर के इकोनॉमिक गतिविधि से जो इनकम आता है उसके आधार पर चलते हैं। इसलिए हम रिलैक्सेशन, अनवाइंडिंग ऑफ ये जो कोरोना लॉकडाउन हम ऑलरेडी फेज 2 से शुरू किए हैं, पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस चालू रहेंगे। आपने सही कहा है। देखिए, ये पैंडेमिक की स्थिति में आज है। पैंडेमिक यानी एक व्यापक इसका रीच इस समय है, पर धीरे धीरे जाकर एक एपिडेमिक का रूप लेगा। ये लंबे समय तक रहेगा, ये WHO खुद कह रहा है। तो इसलिए इसके साथ कैसे व्यवहार करना, इसको स्प्रेड होने से कैसे रोकना, उसकी भी सावधानियां सरकार ने बताई है, वो सावधानियां हमको लेनी है। और साथ ही साथ सामान्य जीवन की तरफ देश को ग्रेजुअली ले जाना है। कोई भी लॉकडाउन को एक साथ खोला नहीं जाता है, इसको ग्रेजुअली किया जाता है। हम जो लॉकडाउन 2 से शुरू करके ग्रेजुअली इसको खोलने की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहे हैं।
प्रधानमंत्री मोदी का जो संबोधन रहा उसमें प्रधानमंत्री ने आत्मनिर्भरता के मंत्र की बात की थी। उसे लेकर खासतौर पर यह देखते हुए कि सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया इस समय संकट से होकर गुजर रही है, और प्रधानमंत्री ने उसी को देखते हुए कहा कि चुनौती है तो अवसर भी है, स्वदेशी की बात उन्होंने की। उस विजन को कैसे देखते हैं आप?
आत्मनिर्भरता इस समय हमारे देश के लिए इसलिए आवश्यक है कि जब coronavirus की महामारी का प्रकोप देश में आया तो अचानक हमारे ध्यान में आया कि हमारे हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट ऐसे संकट को झेलने के लिए पर्याप्त नहीं है। यानी यहाँ तक कि हम टेस्टिंग किट्स को बाहर से लाने के लिए ढूंढ रहे थे, PPEs जो नो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट जिसको कहते हैं ना, गाउन, जो गाउन पहना जाता है ऐसे परिस्थितियों में, गैस लीक हो गया हो, किसी प्रकार की परिस्थिति आए, गाउन पहना जाता है, वो गाउन के लिए भी हम विदेशों पर निर्भर है। एक भी गाउन हम नहीं बना रहे थे देश में। तो ऐसे तमाम चीजें हैं जिसको हम स्वयं भारत में जरूर कर सकते थे, पर हमको आदत हो गया विदेशों पर निर्भर होने का। इसमें से बाहर आकर कम से कम हमारे दैनंदिन जीवन की आर्थिक जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरा करने की क्षमता देश के अंदर ही हमको बढ़ाना चाहिए। ये आत्मनिर्भरता का संदेश है। इसका अर्थ ये नहीं कि हम अपने आप को शट डाउन कर लेंगे, हम अपने आप को बंद करके अंदर बैठेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारे आत्मनिर्भरता को निर्माण करने में जो सहयोग बाहर से मिलेगा वो सब सहयोग लेकर भी हम अपने पैरों पर खड़ा होने का कोशिश करेंगे। इसलिए आपने अगर अनाउंसमेंट्स को देखा होगा, पिछले 4 दिन में जो वित्त मंत्री, आर्थिक मंत्री जी ने जो अनाउंसमेंट्स किया, उसमें कई क्षेत्रों में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के लिए छूट दी गई है।
जी अच्छा,
अब प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को हम आह्वान कर रहे हैं, आप आइए इन क्षेत्रों में इन्वेस्ट करिए।
जी सर,
इसलिए हम इन्वेस्टमेंट्स भी लेंगे। पर हाँ जी,
जी सर, एक सवाल ये भी लोग अभी ट्वीट भी कर रहे हैं, जो लोग लाइव देख रहे हैं Zee News, एक सवाल यह है लोगों के जहन में कंसर्न ये है कि लॉकडाउन जब शुरू हुआ था तो 300 350 केसेस थे, अब जब 5200 से ज्यादा केसेस हर दिन आ रहे हैं, ये रिकॉर्ड हाई था, आप जानते हैं पिछले 24 घंटों में 5200 से ज्यादा, तो रिलैक्सेशन दी जा रही है, तो ये सुसाइडल तो नहीं होगा? ये लोगों के जहन में सवाल है सर।
नहीं, हाँ बिल्कुल ये सही सवाल है। आज जो rate of number of cases को देखकर कई लोगों के मन में शंका उठना स्वाभाविक है। पर मैं एक बात आपको कहूं कि हमारा टेस्टिंग रेट बहुत बढ़ा है और टेस्टिंग रेट बढ़ने के कारण नंबर ऑफ केसेस आज सामने आ रहे हैं। पर दो बात इसमें है। पहली बात, ये उन्हीं क्षेत्र में से आ रहे हैं जहां से पहले से ही coronavirus व्याप्त है। दूसरा बहुत महत्वपूर्ण बात, हमारा टेस्टिंग रेट वर्सेस जो पॉजिटिव केसेस का जो रेशियो है, हमारे देश का रेशियो बहुत ही कम है। यानी हम 100 केसेस टेस्ट कर रहे हैं, उसमें बहुत कम संख्या में पॉजिटिव केसेस निकल रहे हैं। जहां दुनिया में कई देशों में यानी 1 लाख में से 200, 300, 400 तक भी केसेस निकल रहे थे, हमारे यहाँ 1 लाख में से पॉपुलेशन में से 1-2 के केसेस इस प्रकार का हमारा निकल रहे। इसलिए हम आज भी, एक तो हमारे देश की जनता का स्वयं की क्षमता भी कहिए, और दूसरा जो स्वास्थ्य की व्यवस्था है एक महीने में हमने किया, उसके कारण ये कंटेनमेंट भी हम अच्छी तरह कर पा रहे हैं। हमारे मोर्टालिटी रेट यानी मृतकों की संख्या, भले ही एक भी व्यक्ति मरता है तो हम सभी के लिए दुख का कारण है, पर फिर भी मैं कह रहा हूं हमारे देश का मोर्टालिटी रेट दुनिया की तुलना में बहुत कम है। ये भी इस बात का परिचायक है कि हमने एक महीने के अंदर जो स्वास्थ्य की व्यवस्थाएं देश भर में बिठाई है, उसके कारण जो मरीज भी हो रहा है तो वो जल्दी बाहर आ रहा है।
बिल्कुल,
इसलिए बढ़ती हुई नंबर्स को एक्चुअल नंबर्स के रूप में देखकर घबराने का कोई कारण नहीं है। देश के आबादी की तुलना में ये बहुत नियंत्रित है और इसको और फ्लैटन करने का प्रयास सरकार जरूर आग्रह से करेगी।
मतलब मोर्टेलिटी रेट भी कम हुआ, रिकवरी रेट भी 38% के आसपास है, वो भी बहुत एक अच्छी खबर है कि भारत कोरोना को अच्छे तरीके से मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। पूरी दुनिया इस वक्त भारत की तरफ देख रही है कि इस आपदा के मौके पर भी किस तरह से अवसर भारत पैदा कर रहा है।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया राम माधव जी, समय निकालने के लिए, Zee News के लिए, deshhit के लिए बहुत बहुत शुक्रिया राम माधव जी।